नमस्कार दोस्तों, Parmeshwar Murmu यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आपका दोस्त Parmeshwar Murmu इस चैनल में स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे थे JPSC PT का पेपर वन जो 17 मार्च 2024 को संपन्न हुआ, <clears throat> उसको हम लोग देख रहे थे। आज हम लोग ज्योग्राफी के कुछ जो सवाल आए थे उसमें से कुछ सवालों को देखेंगे और ये काफ़ी बेसिक है और उनके जो म, मतलब कि मैपिंग से जितने क्वेश्चन आते हैं उस क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 45 को हम लोग जैसे कि देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 45 ये मैप पर आधारित है, इसमें से सत्य कथन को चयन करना है। तो पहला स्टेटमेंट दिया है कि कर्क रेखा भारत को दो हिस्सों में बांटता है, तो ये तो स्टेटमेंट सही होगा। जैसे कि हम लोग को पता है कि कर्क रेखा भारत को, हम लोग मैप के साथ भी मिलाते जाएंगे। जैसे कि ये हमारा कर्क, ये हमारा भारत है और ये हमारा कर्क रेखा है। जो कर्क रेखा है वो भारत को लगभग दो हिस्सों में विभाजित करती है। पहला स्टेटमेंट सही हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट बोल रहा है कि कर्क रेखा भारत के अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखाओं को दो हिस्सों में बांटता है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये भारत और पाकिस्तान की सीमा रेखा है, ये चीन के साथ है, ये नेपाल के साथ है और ये भूटान के साथ है, फिर इधर बांग्लादेश के साथ है। और जबकि कर्क रेखा काफ़ी नीचे है, तो ये स्टेटमेंट को हम डाउटफुल स्टेटमेंट में रख सकते हैं। तो पहला हमारा सही हो जाएगा। और तीसरा स्टेटमेंट ये बोल रहा है कि भारत का पूर्व पश्चिम पूर्व पश्चिम में अधिकतर विस्तार कर्क रेखा के साथ साथ है, यानी कि जो पूर्व से पश्चिम का विस्तार है ये नॉर्थ रेखा के साथ साथ है, जब जबकि ऐसा नहीं है। पूर्व पूर्व का अधिकतम विस्तार देखा जाए तो ये कर्क रेखा से उत्तर में पड़ता है, तो इसको भी हम डाउटफुल स्टेटमेंट में रख सकते हैं। और चौथा देखते हैं कि भारत में सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, यानी कि ये वाली रेखा यहाँ से और यहाँ इसको जोड़ने वाली रेखा कर्क रेखा के उत्तर में है, तो ये स्टेटमेंट सही है। तो हमारा पहला और चौथा स्टेटमेंट सही हो जाता है, जिसके चलते हमारा ऑप्शन डी है। ये मैप पर आधारित है। अगर हम मैप को ध्यान में रखते हुए, मतलब भारत के मैप को ध्यान में रखें तो हम इसका आंसर को निकाल सकते थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 44 44 बोल रहा है कि निम्न निम्नलिखित वाक्यों पर विचार करें। पहला स्टेटमेंट दिया है कि मुख्य भूमि भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार यानी कि लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड का विस्तार लगभग 30 डिग्री है। 30 डिग्री है। इस स्टेटमेंट को जांचने के लिए हमें लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड का नॉलेज होना चाहिए कि भारत का विस्तार कितने डिग्री से कितने डिग्री तक अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है। हम मैप का सहारा लेंगे। जैसे कि हम ये मैप में देख सकते हैं कि भारत का जो खड़ी रेखा को हम लॉन्गिट्यूड बोलते हैं, जैसे कि ये हमारा ऐसे जो खड़ी रेखा होती है उसे हम लॉन्गिट्यूड कहेंगे और ये हमारा लेटीट्यूड है, यानी कि ये हमारा अक्षांशीय विस्तार हुआ और ये हमारा देशांतरीय विस्तार हुआ। तो हम देशांतरीय विस्तार देखते हैं तो जैसे कि देशांतरीय विस्तार है 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट, यानी कि 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेकर इंडिया का विस्तार है 97 डिग्री टू ट्वेंटी फाइव मिनट, यानी कि 95 डिग्री 25 मिनट ईस्ट। तो 60 90 मतलब लगभग लगभग हम बोल सकते हैं कि 30 डिग्री है यह देशांतरीय विस्तार। और अक्षांशीय विस्तार अगर हम देखते हैं, अक्षांशीय विस्तार है आठ डिग्री चार मिनट चार मिनट नॉर्थ से लेके हमारा है इधर thirty seven degree thirty seven degree six minute north, यानी कि ये हमारा अक्षांशीय विस्तार है, जिसका लगभग हम इसे आठ से थर्टी सेवन यानी कि लगभग इसे हम भी तीस डिग्री बोल सकते हैं। तो जिसके चलते हमारा ये स्टेटमेंट भी सही हो जाता है, मतलब ये पहला स्टेटमेंट सही है, ठीक। तो ये सत्य है। फिर दूसरा है कि गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के बीच ढाई घंटे का अंतर है। ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि गुजरात और जो अरुणाचल प्रदेश यहाँ से यहाँ तक के बीच का समय का अंतर ढाई घंटे नहीं दो घंटे का अंतर आता है, जिसके चलते ये असत्य हुआ।
असत्य है, ठीक। 82 डिग्री 30 मिनट पूर्व भारत की मानक देशांतर रेखा है, यानी कि जो स्टैंडर्ड टाइम जोन है इंडिया के लिए वो 82, अ, 2 डिग्री 30 मिनट ईस्ट को माना जाता है। तो ये भी सही है क्योंकि यहाँ हम देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड टाइम जो इंडिया के लिए है वो 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट है, तो ये भी सही है, यानी कि ये सत्य हुआ। और चौथा स्टेटमेंट दिया है, चौथा स्टेटमेंट दिया है कि मानक देशांतर रेखा के समय को भारत के लिए मानक समय माना जाता है। नहीं, मानक देशांतर जो स्टैंडर्ड टाइम है वो अलग है, वो यूके से पास करती है, तो ये गलत हुआ, ये असत्य है। तो हमारा स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा? सत्य असत्य सत्य असत्य, यानी कि पहला सत्य, पहला तो सत्य, ये असत्य है यानी कि ये हट जाएगा। दूसरा असत्य, दूसरा असत्य यानी कि ये भी हट जाएगा, दूसरा असत्य दो में है। तीसरा जो है वो सत्य है, तीसरा सत्य है, यानी कि ऑप्शन बी, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। जैसे कि हम देख सकते हैं कि जो, अ, इंडिया का जो बेसिक लोकेशन है उसका देशांतरी अक्षांश विस्तार और इसका टाइम जोन क्या है उसके हिसाब से ये क्वेश्चन फ्रेम हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46। दोस्तों ये सारे जो 17 मार्च को एग्जाम हुआ JPSC PT, उनके सवाल है। ये जीएस पेपर 1 के हैं, यानी कि जनरल स्टडीज पेपर 1 के ये सारे सवाल है। क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46 एकदम मैप पर आधारित है। निम्नलिखित में से कौन से राज्य बांग्लादेश और म्यांमार की सीमा, अ, साझा करता है, यानी कि वे कौन से स्टेट हैं जो एक तरफ बांग्लादेश और दूसरे तरफ म्यांमार, तो दोनों के सीमाओं के साथ ये अपने, अ, सीमा को साझा करते हैं। ये कौन से इंडियन स्टेट है? नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम की मणिपुर। देख सकते हैं दोस्तों, ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट से पूछा गया सवाल है।
ये मणिपुर है जो हमारा ऑप्शन में है। मणिपुर केवल म्यांमार से बॉर्डर का साझा करती है। त्रिपुरा बांग्लादेश के साथ, केवल बांग्लादेश के साथ। वहीं हम मिजोरम को देखते हैं, मिजोरम एक तरफ म्यांमार के साथ भी बॉर्डर साझा करती है, देखते हैं ये, वहीं दूसरी तरफ ये बांग्लादेश है, तो बांग्लादेश के साथ भी बॉर्डर साझा करती है। तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा मिजोरम। मिजोरम एक ऐसा स्टेट है जो बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ दोनों के साथ बॉर्डर साझा करते हैं, तो जिसके चलते हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, मिजोरम। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल ये हमें हिल्स को अरेंज करने के लिए दिया है। ये वेस्टर्न घाट्स के हिल्स है। उत्तर से दक्षिण मतलब नॉर्थ से साउथ पश्चिम घाटों को स्थानीय तौर पर जाना जाता है, मतलब किस स्थानीय तौर पर जाना जाता है। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर ये हमारा इंडिया का मैप में वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट है। वेस्टर्न घाट में हम देखते हैं कि कौन-कौन से ऑप्शन दिया है, सह्याद्री, नीलगिरी, अन्नामलाई और कार्डमम हिल। वैसे तो दोस्तों जो वेस्टर्न घाट है उसको स्थानीय तौर पर सह्याद्री कहा जाता है। सह्याद्री को अलग-अलग जैसे कि उत्तरी सह्याद्री, मध्य सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री में बांटा जाता है। तो हम उससे कंफ्यूज ना हो इसके लिए हम नीलगिरी, अन्नामलाई और कार्डमम हिल का ऑप्शन लेते हुए ऑप्शन को चुनेंगे। तो हम मैप में देखते हैं, जैसे कि देख सकते हैं कि नीलगिरी उत्तर में है, ये नीलगिरी, उसका सबसे ऊंची चोटी है दोदाबेटा। तो दोदाबेटा को नहीं, बस नीलगिरी पूछा है तो नीलगिरी है। फिर दूसरा थोड़ा साउथ में जाएंगे तो इसके बाद अन्नामलाई है, ये अन्नामलाई है। फिर देखते हैं ये सबसे दक्षिणी पर है कार्डमम हिल्स, जिसे इलायची की पहाड़ी भी कहा जाता है। तो हम इस हिसाब से अरेंज कर सकते हैं कि सह्याद्री को अगर छोड़ दे तो नीलगिरी, अन्नामलाई और कार्डमम, यानी कि हमारा ऑप्शन ए है, हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। ये थे ज्योग्राफी के कुछ सवाल जो बेसिक मैप पर आधारित था। इसके बाद हम लोग पॉलिटी के कुछ सवाल देखेंगे, जैसे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड में से क्वेश्चन आया था, और भी जैसे कि हिस्ट्री में देखते हैं कि अधिवेशन के बारे में कुछ सवाल आया था जो जिसमें मौलिक अधिकारों के बारे में चर्चा की गई थी, मतलब कांग्रेस के अधिवेशन में कौन से अधिवेशन में, और ऐसे भी कुछ कुछ आसान आसान सवाल आए थे जिसके जिसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इसके लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ वीडियो को साझा करें। तब तक के लिए धन्यवाद।